Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, आज मैं आपके लिए इतनी कमाल की, इतनी बेहतरीन रेमेडी लेकर आई हूँ जिसके एक बार के यूज़ से आपको बहुत ही इंस्टेंट रिजल्ट मिलेगा। अगर आपकी स्किन उम्र से पहले लूज़ नज़र आने लगी है, आपके आंखों के आसपास फाइन लाइंस, बारीक बारीक सी लाइंस होने लगी है, होंठों के आसपास आपको झुर्रियाँ नज़र आ रही है, स्किन लूज़ नज़र आ रही है, चेहरे पे काले काले धब्बे बनने लगे हैं, चेहरे की स्किन डल नज़र आ रही है, या धूप की वजह से आपका चेहरा काला हो रहा है और दाग धब्बे हो रहे हैं, पिगमेंटेशन के निशान है, झाइयों के निशान है, तो आपको सिर्फ इस रेमेडी को एक बार अप्लाई करना है और एक बार में ही यह आपको बहुत ही इंस्टेंट रिजल्ट देगा और आपकी सारी प्रॉब्लम जड़ से ख़त्म कर देगा। गाइज़, इस रेमेडी को आप एज ए पैक भी बोल सकते हैं, एज ए उपटन भी बोल सकते हैं। ये उपटन आपकी स्किन को ब्राइटन बनाता है, लाइटन बनाता है और सनटेन को रिमूव करता है। तो चलिए हम देख लेते हैं कि हम उपटन को किस तरह बनाएंगे। उपटन बनाने के लिए हम बाउल में सबसे पहले दो टेबल स्पून मैदा लेंगे। मैदे से जो हमारी डेड स्किन होती है वो रिमूव हो जाती है। और अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून हल्दी। हल्दी को शुभ माना जाता है। हल्दी से ग्लोइंग आती है, ब्राइटनेस आती है चेहरे पे। जिनको भी एक्ने और पिंपल्स की जो प्रॉब्लम है उनको तो स्पेशली हल्दी को यूज़ करना चाहिए अपने चेहरे पे। अब इसी के साथ इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून सरसों का तेल। अब हम इसमें तीन टेबल स्पून दूध डालेंगे, लेकिन हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके दूध डालेंगे और एक इसका स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। अभी मैंने यहाँ पे एक टेबल स्पून दूध डाला है और अब हम इसको मिक्स कर लेंगे और फिर हमको जैसे भी ज़रूरत महसूस होगी तो हम इसमें दो टेबल स्पून और दूध डालेंगे और इसकी कंसिस्टेंसी को चेक कर लेंगे और एक इसका स्मूथ सा उपटन बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा उपटन बन के रेडी है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, बस इस तरह से आपको इसकी कंसिस्टेंसी रखनी है। और चलिए अब हम नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। तो अब हमें उपटन को अपने पूरे फेस पे, गर्दन पे, हाथों पे सब जगह अप्लाई करना है और आपका पूरा फेस इससे कवर होना चाहिए। आपकी स्किन है, इसके लिए ये उपटन बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा। आपके चेहरे पे जो कालापन है या आपके जो सन टैन है, पिगमेंटेशन है या डार्क स्पॉट्स हैं, स्किन डल हो गई है, रंग काला पड़ गया है, ये सब आपके इस उपटन को लगाने से एकदम साफ़ हो जाएगा। बस आपको पूरे फेस, गर्दन, हाथों पे इसको लगाना है और फिर आपको पंद्रह मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देना है। इसको थोड़ा ड्राई होने देना है। पंद्रह मिनट में ये उपटन पूरा ड्राई नहीं होगा, बल्कि ये आधा सूख जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि ये उपटन आधा सूख गया है। तो जब आपके चेहरे पे उपटन आधा सूख जाए तब आपको इसको इस तरह से रब करते जाना है। ये देखिए, आप इस तरह से आपको स्लो मोशन में रब करते जाना है और अपने पूरे फेस और गर्दन से इसको रिमूव करना है। मैं आपको जल्दी जल्दी करके बता रही हूँ, बट आपको स्लो मोशन में आराम आराम से इसको रब कर कर के और पूरा रिमूव करना है।
जब इस तरह से आप इसको रब कर कर के और उपटन को रिमूव कर रहे होंगे तो आप खुद देखेंगे कि आपकी डेड स्किन सारी हट रही है और आपकी स्किन एकदम चमकीली होती जा रही है और स्मूथ सी होती जा रही है। ये देखिए आप कितनी स्किन चमकीली और एकदम फेयर नज़र आ रही है। आप चाहें तो इस उपटन को डेली यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आजकल टाइम की बहुत शॉर्टेज होती है तो हम इसको रोज़ अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो आप इसे हफ्ते में एक बार या दो बार, आपको जैसे भी टाइम मिलता है आप उस हिसाब से इसको यूज़ कीजिए और फिर अपने चेहरे का कमाल देखिए। चेहरे और गर्दन से पूरे उपटन को रिमूव करने के बाद में हम इसे नॉर्मल वाटर से चेहरे को और गर्दन को वॉश कर लेंगे। तो गाइज़ आजकल जो स्किन केयर मैं फॉलो कर रही हूँ ये बहुत ही अमेजिंग रिज़ल्ट देता है, बहुत ही इंस्टेंट रिज़ल्ट इसके मिलते हैं। आप देख सकते हैं स्किन बहुत अच्छे से क्लीन हुई है और स्किन बहुत ज़्यादा शाइन कर रही है, स्किन एकदम से सॉफ्ट भी हो गई है। सच में गाइज़ इससे आपकी स्किन ना तो काली पड़ेगी ना डल लगेगी और टैन तो बिल्कुल रिमूव हो जाएगा और जो स्किन आपकी डल सी हो गई है, चमक खो सी गई है, निखार आ जाएगा और आपकी स्किन एकदम ग्लो करने लगेगी। स्किन बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगी और बहुत ही ज़्यादा यंग नज़र आने लगेगी। I hope आपको ये रेमेडी ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल को आपने SUBSCRIBE नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को भी SUBSCRIBE कर लीजिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट रेमेडी के साथ, तब तक के लिए बाय।